बच्चों आपको पता है Company Law और सिक्योरिटी लॉ के पेपर में आप अपने 25 मार्क, दो गौर से सुनिएगा, 25 Marks आप खतरे में डाल के जा रहे हैं। सर ऐसा क्यों बोल रहे हो दुष्यंत सर कि हम 25 Marks खतरे में डाल के जा रहे हैं? बच्चों मैं आपको बताऊंगा, 25 मार्क आप इसीलिए खतरे में डाल रहे हैं क्योंकि आपने सेक्रेटरियल स्टैंडर्ड 1, सेक्रेटरियल स्टैंडर्ड 2 और सेक्रेटरियल स्टैंडर्ड 3 ये आपने पढ़ा है, पर डिवोशन के साथ, फोकस के साथ नहीं पढ़ा है, आपने बस ऊपर ऊपर से देखा है। नंबर 1। नंबर 2, आपने LODR के प्रोविजंस, जो इंपॉर्टेंट प्रोविजंस है LODR के, आपने वो ढंग से नहीं पढ़े हैं। उसके बाद टेबल एफ तो हम लोग मतलब कट ही कर देते हैं और उसको छोड़, छोड़ ही देते हैं बच्चों। तो ये एक बहुत बड़ा रीजन है जिसके चलते हम 25 मार्क Company Law में कॉम्प्रोमाइज करते हैं और लगभग 25 मार्क हम SLCM में भी कॉम्प्रोमाइज करते हैं। ओ दुष्यंत सर, हमको प्लीज ये मत बताओ ना कि हम क्या कॉम्प्रोमाइज करें, ये बताओ कि आप क्या सोल्यूशन प्रोवाइड कर सकते हो। बच्चों यहां पर मैं आप लोगों के लिए एक बेहतरीन कॉम्प्रिहेंसिव बुक लेके आया हूं। आईकैन एकेडमी में ये सारी चीजें हम लोग बेयर एक्ट से करते हैं, बट ऐसे बच्चे जिन्होंने बेयर एक्ट नहीं पढ़ा है, आखिरी के एक महीने बचे हुए हैं, पाँच दो मतलब जब आप पढ़ते हैं तो मेरे ख्याल से 4-5 घंटे में पूरा मटेरियल मैंने कंपाइल कर दिया है, लैंग्वेज काफी अच्छी डाल दी है बच्चों, और ये आपके लिए बेहतरीन तरीके से यूजफुल होने वाला है। तो ये आप देख सकते हैं इसमें आपको क्या-क्या मिल जाएगा, इस बुक का कंटेंट क्या-क्या है। एस एस वन आपको पूरा मिल जाएगा, एस एस टू आपको पूरा मिल जाएगा, एस एस थ्री पूरा मिल जाएगा, टेबल एफ आपको पूरा मिल जाएगा और इंपॉर्टेंट प्रोविजंस ऑफ सेबी LODR, आपको ये सारी चीजें मिल जाएंगी। लगभग 20 से 25 मार्क बच्चे, यहाँ पे मैंने 20 मार्क लिखा है Company Law में और पन-, 15 मार्क ये तो अश्योर्ड है, बट अराउंड 25-25 मार्क आप मान के चल सकते हैं, दोनों पेपर में आपके निश्चित हो जाएंगे बच्चों। अब ये if you could see, ये एस एस वन है, जस्ट अ मिनट, ये एस एस वन है, इसमें सारा हमने कवर करा है। तो आप जैसे Company Law अगर पढ़ते हैं तो सेक्शन नंबर 173 जब आप पढ़ेंगे, 173, 174, 175 से लेकर अराउंड, uh, रफली अराउंड 185 तक आपको ये 185, 86 तक जब तक आप पढ़ेंगे आपको ये, uh, एस एस वन काम आ जाएगा। फिर 96 से लेके 122 तक पढ़ेंगे तो आपको एस एस टू काम आ जाएगा। 123 से लेके अराउंड 127 तक जब आप पढ़ेंगे तो आपको एस एस थ्री काम आ जाएगा। उसके बाद अगर आप देखें, उसके बाद अगर आप देखें तो उसके बाद आपको टेबल एफ काम आ जाएगा बच्चों। आ, यस, ये टेबल एफ, आपको ये टेबल एफ भी एकदम अच्छे से पढ़ना है बच्चों। ये पूरा हमने टेबल एफ को भी अलग से हमने आपके लिए बना के रखा हुआ है। उसके बाद, उसके बाद if you could see LODR के इंपॉर्टेंट प्रोविजन जिनका यूज कंपनीज एक्ट में भी है और SLCM में भी यहाँ से काफी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हो गया, रेगुलेशन नंबर 17 हो गया, फिर कमिटीज हो गई, audit committee, CSR committee, nomination and remuneration, ये सब एलओडीआर के प्रोविजंस क्या बोलते हैं, ये सारी चीज़ें हमने डाल दी हैं। सो बच्चों कैसा लगा बच्चों ये आ, आ, मतलब ये सारी चीज़ें हमने कंपाइल कर दी हैं। अब बच्चों ये सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, ये हो गई पहली चीज़। दूसरी चीज़ बच्चों, जिस चीज़ के ऊपर हम बहुत टाइम से विचार कर रहे हैं, आप सबको पता है हमारी बुक्स कैसी हैं, जल्द, और जिसके पास हमारी बुक है प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा आपको हमारी क-, हमारी आई, हमारी जो आई कैन अकेडमी है उसकी बुक्स आपको कैसी लगती हैं, कमेंट करके बताइएगा। उसके बाद हम ये सोच रहे हैं कि हम भी अपनी बुक्स की अब ओपन पीडीएफ देना शुरू कर दें। ओपन पीडीएफ मतलब जिसको आप हम पीडीएफ दे देंगे, जिसको आप अपने घर से प्रिंट निकाल सकते हैं। सो हम विचार कर रहे हैं, ज़रूर बताइए कमेंट करके कि क्या ये अच्छी चीज़ है, क्योंकि अभी तक, अ, हमारे जो नोट्स थे वो पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल नहीं थे, हम हार्ड कवर बुक्स ही सेल करते थे। बट हम सोच रहे थे कि हम ओपन पीडीएफ दे दें, जिससे हमारी, हमको हमारी जो बुक के जो बेहतरीन कंटेंट है बच्चों, आपने सुना ही होगा अपने दोस्तों से आई कैन अकेडमी की बुक्स के बारे में, दैट वी आर प्लानिंग कि हम उसको ओपन पीडीएफ दे दें और हम सेल करेंगे तो सिर्फ हार्ड कवर बुक्स ही सेल करेंगे। सो क्या आप इस डिसीजन से आपको, मतलब ये डिसीजन आपको अच्छा लगता है, ये भी कमेंट करके बताइएगा। और ये बुक आपको कैसे मिलेगी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये बुक आपको कैसे मिलेगी। आपको लिखना है आई वांट, आपको अपना नाम लिखना है, जैसे मैं, मेरा नंबर याद रख लीजिएगा, four times eight thirty four times six. WhatsApp group में आप, मतलब मैं आपको व्हाट्सएप पे बुक शेयर करूंगा। मुझे 24 आवर्स का टाइम दीजिएगा आप लोग, गिव मी 24 आवर्स का टाइम, आ, मैं आपको, आ, ये बुक भेजूँ, मतलब आप जब व्हाट्सएप करेंगे तो 24 घंटे के अंदर मैं आपको ये बुक भेज दूंगा। और ये बुक पढ़िएगा, अपने ओपिनियन दीजिएगा इस बुक के बारे में कि आपको ये बुक कैसी लगी। और बच्चों बस ये बुक मेरा प्रॉमिस है आपको 25 मार्क, आपको 25 मार्क एडिशनल Company Law और SLCM में दोनों में आएगा। SLCM में हो सकता है 5-10 मार्क कम आए, बट Company Law में आपको पक्के से आएंगे। अब आपको मैसेज क्या करना है मुझे, hello sir I am the greatest company secretary, ऐसे करके आप मुझे लिखेंगे तो चलिए लॉ ऑफ अट्रैक्शन यूज हो जाएगा। और उसके बाद आप मुझे बोलेंगे आई वांट दिस बुक, और बच्चों मैं आपको ये बुक भेज दूंगा, ठीक है। So thank you so much बच्चों। और, अ, ये बुक आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं, और कंटेंट काफ़ी अच्छा है इस बुक का, लेकिन आपको पढ़ना है बच्चों, ठीक है। मतलब थोड़ा सा आपको लगेगा कि यार ये ज़्यादा है, बट आपको पढ़ना है। This would be very useful. Love you so much, God bless you बच्चों।